स्वागत है आप सभी का mygadgetexperience में। दोस्तों, TONZO ब्रांड मार्केट में नए नए Projector लॉन्च करते रहते हैं। इस बार भी एक नया Projector MOVIE BOX 15 लॉन्च किया है। इस full H D smart projector में कुछ नए एडवांस फीचर्स भी देखने को मिलेगा। इस वीडियो में इसी Projector का अनबॉक्सिंग करेंगे, नए फीचर्स को देखते हुए फुल रिव्यू करेंगे। वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। यह इस तरह के बॉक्स में आता है। यह मीडियम साइज का बॉक्स है। बॉक्स में ही Projector की हाईलाइट्स दी हुई है। Projector का लुक देख सकते हैं। बॉक्स के अंदर Projector के अलावा अलग से एक्सेसरीज वाली बॉक्स रखी है। Projector भी बहुत अच्छे से सेफ्टी के साथ रखी गई है। यह मीडियम साइज का व्हाइट कलर का Projector है। इसके साथ बहुत सारे एक्सेसरीज है, जिनमें remote controller, power cable, HDMI cable, AV cable, dust cloth, दो लेवलिंग स्क्रू और दो रेड ब्लू थ्री डी ग्लास शामिल है। यूजर मैनुअल इसके साथ नहीं मिलता है। इसके बिल्ड क्वालिटी और डिजाइन की बात करें तो यह व्हाइट कलर का Projector एक मीडियम साइज का कॉम्पैक्ट सा Projector है, जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छी है। Projector के दोनों तरफ राउंडेड डिजाइन है। फ्रंट में लेंस है जो फिलहाल नहीं दिख रहा। यह ऑटोमेटिक मोटराइज्ड स्लाइडर कवर है। जब Projector को ऑन करते हैं तब यह धीरे-धीरे राइट की तरफ स्लाइड होता है, तब लेंस दिखता है। राइट में किनारे में कैमरा और सेंसर लगे हुए हैं। इस Projector में ऑटो फोकस है, इसलिए ये कैमरे और सेंसर काम करते हैं। फ्रंट में ही किनारों पर गोल्डन लाइन है। ऊपर में पीछे सारे कंट्रोल बटन है। राइट साइड में सबसे पहले एयर वेंट्स हैं। इधर ही दो HDMI, aux, USB और एवी पोर्ट दिए हैं। पीछे लैन पोर्ट और एक आईआर रिसीवर है। नीचे एक 5 वाट का स्पीकर है। इसके बगल में एयर वेंट है जिसमें फिल्टर भी लगे हैं, जिसे निकाल भी सकते हैं। लेफ्ट में सिर्फ पावर पोर्ट है। Projector के नीचे टेबल माउंट के लिए 4 फुट है। फ्रंट साइड के बीच में लेवल एडजस्टमेंट स्क्रू को लगाना पड़ेगा। ओवरऑल यह कॉम्पैक्ट सा Projector है जो व्हाइट कलर में काफी अट्रैक्टिव लग रहा है। इसका sliding lens protector, auto focus के लिए कैमरा इसमें नया अट्रैक्शन है। जबकि दोस्तों इसमें मैनुअल की स्टोन कनेक्शन नहीं मिलता है, लेकिन मोटराइज्ड फोकस को मैनुअली कंट्रोल कर सकते हैं। कंपनी द्वारा दिए स्पेसिफिकेशन के अनुसार यह native full HD smart projector है और यह 4K वीडियो को सपोर्ट करता है। इसमें 6 इंच का एलसीडी पैनल है, लैंप लाइफ 50,000 घंटे, कंट्रास्ट रेशियो ten thousand is to one, brightness पचासी सौ ल्यूमेंस है। इसमें एंड्रॉइड 9.0 है, रैम एक जीबी, इंटरनल स्टोरेज आठ जीबी है। यह डुअल बैंड वाईफाई 2.4 और 5.0 गीगाहर्ट्ज को सपोर्ट करता है।
और इसमें ब्लूटूथ 5.1 है। यह 50 इंच से मैक्सिमम 300 इंच तक साइज के इमेज प्रोजेक्ट कर सकता है। इसमें इलेक्ट्रॉनिक 4D इमेज करेक्शन है और नए फीचर मोटराइज्ड लेंस कवर और ऑटोमेटिक फोकस भी है। इस Projector को उन लोगों के लिए बनाया गया है जिन लोग Projector को ऐसी जगह माउंट करते हैं जहां से बार-बार लेंस को कवर करने की जरूरत न पड़े और न ही फोकस करने के लिए भी बार-बार नॉब घुमाना पड़े। सब काम ऑटोमेटिकली या रिमोट से ही हो जाए। अब इस Projector की एक्चुअल परफॉर्मेंस को देखते हैं। इसे ऑन करने पर इसका motorised lens protecting shutter smoothly slide होकर लेंस को ओपन करता है। इसे मैंने 9 फीट की दूरी पर रखा है, जिससे स्क्रीन पर 90 इंच का इमेज प्रोजेक्ट हो रहा है। इसमें ऑटोमेटिक फोकस होता है, जिसके कारण अपने आप फोकस एडजस्ट हो जाता है। अगर ऑटोमेटिक फोकस से सेटिस्फाई नहीं है तब चाहे तो मैनुअली भी रिमोट से फोकस कर सकते हैं। Projector में ढेर सारे ऐप्स जैसे YouTube, Netflix, Prime, Miracast, AirPlay ये सभी है। इनमें से मैंने सिर्फ YouTube से वीडियो प्ले किया है और बाकी पेन ड्राइव और HDMI से फायर टीवी स्टिक और लैपटॉप कनेक्ट करके यूज किया है। इस Projector का फर्स्ट इंप्रेशन मुझे बहुत अच्छा लगा। इससे बहुत अच्छी इमेज प्रोजेक्ट हो रहा है। इमेज की ब्राइटनेस बढ़िया है, कलर भी बहुत अच्छे लग रहे हैं और कलर बैलेंस्ड भी लग रहा है। स्टैंडर्ड मोड में कोई भी कलर डोमिनेट नहीं कर रही, लेकिन कलर पंची जरूर है। कंट्रास्ट ठीक है, जिसके कारण अच्छे कलर्स दिख रहे हैं। इमेज पर लाइट की यूनिफॉर्मिटी अच्छी है, इमेज की क्लैरिटी भी अच्छी है, लेकिन इमेज शार्प नहीं लगता, हल्का सा सॉफ्ट है, जिसके कारण आंखों पर जोर नहीं पड़ता और टेक्स्ट भी ठीक-ठाक दिख जाते हैं, लेकिन छोटे टेक्स्ट की क्लैरिटी कम मिलेगी। यह Projector ऑटोमेटिकली फोकस एडजस्ट करता है और आप चाहें तो खुद से भी फोकस एडजस्ट कर सकते हैं। दोस्तों, पूरी स्क्रीन पर एक समान ब्लर फ्री इमेज प्राप्त कर पाना मुश्किल है, कहीं ना कहीं हल्का सा ही सही ब्लर रह ही जाता है, क्योंकि ज़्यादातर समय Projector एकदम परफेक्टली प्लेस्ड नहीं होते हैं और ऑप्टिकल अरेंजमेंट भी इसका कारण हो सकता है। वैसे बजट Projector में इतना नॉर्मल है। इसमें इमेज सेटिंग का भी ऑप्शन है। इमेज के कलर, कंट्रास्ट, ब्राइटनेस, सैचुरेशन इन सभी को कंट्रोल कर सकते हैं। Movie, vivid, standard, sports, power saving जैसे पिक्चर मोड भी मिल जाएंगे। 4D कीस्टोन करेक्शन और electronic keystone correction, digital zoom out ये सभी इसमें है। यह Projector 4K वीडियो को सपोर्ट करता है। 60 FPS वाली वीडियो भी इसी स्मूथनेस के साथ प्ले होता है। 60 FPS वीडियो प्ले को सपोर्ट करना मेरे ख्याल से एडवांटेज है किसी भी Projector के लिए, क्योंकि इससे इमेज कंटेंट का मूवमेंट स्मूथ होता है, जो देखने में बहुत अच्छा लगता है। गेमर्स भी पसंद करते हैं। इसमें कहीं भी HDR सपोर्ट करने का जिक्र नहीं हुआ है, फिर भी नेटफ्लिक्स और हॉटस्टार के कुछ वीडियो में HDR को सपोर्ट करता हुआ दिखाया। ऑडियो के लिए इसमें 5 वाट का स्पीकर है। इसका साउंड एवरेज ही है, काम चलाने के लिए ठीक है, लाउडनेस अच्छी है।
होम थिएटर सिस्टम का यूज़ ज़रूर करें ताकि बड़ी स्क्रीन के साथ ऑडियो भी दमदार मिलेगी। ब्लूटूथ और दिए हुए ऑक्स पोर्ट का यूज़ करके होम थिएटर से कनेक्ट कर सकते हैं। इनके अलावा कनेक्टिविटी में कोई परेशानी नहीं हुई है। स्क्रीन कास्टिंग भी सही से हो जाता है, बस ऑडियो में करीब आधे सेकंड का डिले ज़रूर होता है।
हाँ मुझे प्यार है तुमसे हाँ तुझ में ही तो मेरा जहाँ मन हारी।
झाँक रहा है जैसे रात के पर्दे में एक सवेरा है रोशन रोशन आँखों में सपनों का सागर जिसमें।
आखिर में दोस्तों, यह Projector रिमोट कंट्रोलर से अच्छे से कंट्रोल हो जाता है, जो कि दूसरे बजट Projector की तुलना में कंट्रोल करना आसान है, ब्राउजिंग फास्ट होता है। इस Projector में आप चाहें तो बूट सोर्स भी चेंज कर सकते हैं, ताकि ऑन होते ही वह सोर्स सीधे ओपन हो जाता है। ओवरऑल दोस्तों, पिक्चर क्वालिटी और वीडियो क्वालिटी के मामले में इस Projector का परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया है और पर्याप्त कनेक्टिविटी भी है। इसका ऑटोमेटिक मोटराइज्ड लेंस कवर और ऑटोमेटिक फोकस बहुत कन्वीनियंट वाले फीचर है। अगर Projector ऐसी जगह पर माउंटेड है जहां पर बार-बार लेंस को कवर करना और मैनुअली फोकस करना मुश्किल होता है, इनके लिए काफ़ी सुविधाजनक है, जो यूज़ करने पर पता चलता है। इस Projector को यूज़ करने में कुछ कमियां भी नजर आई हैं, जैसे HDMI CEC और HDMI ARC इस Projector में नहीं है। HDMI CEC के जरिए एक्सटर्नल एंड्रॉयड बॉक्स या फायर टीवी स्टिक को Projector के रिमोट कंट्रोलर से कंट्रोल किया जा सकता है और HDMI ARC के जरिए होम थिएटर से कनेक्ट करके हाई क्वालिटी साउंड सुन सकते हैं। क्योंकि ये दोनों फीचर इस Projector में नहीं है, जो कि मेरे ख्याल से कमी है, क्योंकि अभी के Projector में ये फीचर्स आने लग गए हैं। इनके अलावा दोस्तों, इसमें ऑडियो या साउंड सेटिंग और मोड नहीं है, जो कि दोस्तों मैंने इसमें छोड़कर लगभग बाकी सभी Projector में देखा है। कम से कम साउंड मोड होना जरूरी है अगर Projector में कई तरह के कंटेंट देखना चाहते हैं। इनके अलावा दोस्तों, यह Projector काफी साइलेंटली वर्क करता है और हीट को अच्छे से बाहर कर देता है, लेकिन दोस्तों इसे जितनी देर तक चलाओगे उतनी ही ज्यादा गर्म हो जाता है। यहाँ तक तो ठीक है, ऑफ करने के बाद भी कूलिंग फैन एक से दो मिनट तक चलता रहता है। मुझे लगता है यह कूलिंग के लिए ज़्यादा टाइम लेता है। वैसे दोस्तों, यह ज़रूरी भी है कि Projector को दो तीन घंटे तक चलाने के बाद कम से कम आधे घंटे के लिए बंद जरूर कर दें। ओवरऑल यह एक बहुत बढ़िया Projector है होम एंटरटेनमेंट के लिए। आप चाहें तो गेमिंग के लिए भी यूज कर सकते हैं। इसकी बढ़िया पिक्चर क्वालिटी और स्मूथ वीडियो प्ले इसे इस लायक बनाता है। इसमें इमेज का सॉफ्ट हो जाने के कारण एजुकेशन प्रेजेंटेशन के लिए पूरी तरह से सूटेबल नहीं है, फिर भी चाहें तो यूज कर सकते हैं, क्लैरिटी अच्छी मिल जाती है।
इसकी कीमत करीब छब्बीस हज़ार रुपये तक है। प्राइस थोड़ी ज़्यादा तो है, लेकिन परफॉर्मेंस और फीचर्स के हिसाब से इस प्राइस में खरीदा जा सकता है। हो सके तो डिस्काउंट ज़रूर चेक कर लें, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आशा है यह Projector और वीडियो दोनों पसंद आया होगा। आगे भी Projector, स्पीकर सिस्टम, टीवी और अन्य गैजेट के रिव्यू के लिए चैनल से जुड़े रहिए। धन्यवाद।